हेलो फ्रेंड्स, मैं दिलीप बोल रहा हूँ और आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल DK ELECTRONICS। आज मैं ये जो पावर सप्लाई देख रहे हैं इसके बारे में मैं एक सर्किट डायग्राम करके रखा हूँ और इस पावर सप्लाई का कैसे सप्लाई बनता है, कहाँ से इन हो रहा है, कहाँ से आउट हो रहा है, कहाँ से रेगुलेट हो रहा है, कैसे रेगुलेट हो रहा है और कौन सा सेक्शन से fault होगा तो इसका सप्लाई क्या होगा, मैं इस वीडियो में आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए इसका जो सर्किट डायग्राम है, मैं सेम टू सेम इसको देख रहे हैं। यहाँ पर मैं ये जो पॉइंट है ट्रांसफार्मर का, ये जो दो पॉइंट देख रहे हैं और इसमें देख रहे हैं यहाँ पर चार पॉइंट है, एक दो तीन चार पॉइंट है ट्रांसफार्मर का है। और ये जो देख रहे हैं यहाँ पर ये जो कोयल है यहाँ पर लगा हुआ है और इसका जो ये जो फ्यूज देख रहे हैं यहाँ पर है और दो रेजिस्टेंस है देख रहे हैं ये यहाँ पर है और एक पीएफ है देख रहे हैं यहाँ पर है और उसके बाद एक ब्रिज डायोड है देख रहे हैं यहाँ पर है। तो मैं इसको सेम टू सेम ऐसा बनाया हूँ। ये जो देख रहे हैं ड्राइवर ऐसी है यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर, और ये जो फाइव एंड सिक्सटी है यहाँ पर है, ये जो इसका गेट है, ड्रेन सोर्स ये जो है ये मॉसफेट है। और ये जो, जो रेजिस्टेंस देख रहे हैं यही वाला रेजिस्टेंस है। और ये जो देख रहे हैं यहाँ पर अप टू यही है। इस तो देखिए दोस्तों, ये जो यहाँ पर लिखा है ए सी इन टू ट्वेंटी, दो सौ बीस वोल्ट यहाँ पर इन हो रहा है। होने के बाद ये जो फ्यूज लगा हुआ है, इस सर्किट में कहीं अगर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो ये फ्यूज जल जाएगा। और ये जो देख रहे हैं यहाँ ये जो पीएफ लगा हुआ है और पाँच सौ दस के का दो रेजिस्टेंस आपस में दोनों मेन में लगा हुआ है। और ये जो है सर्किट, इसको ई एम आई सर्किट कहते हैं। ये जो कॉयल लगा हुआ है। उसके बाद देखिए ये जो ब्रिज डायोड लगा है, लगा हुआ है, इसमें एसी को डीसी करता है। डीसी करने के बाद देखिए thirty three M F D fif चार सौ पचास वोल्ट का कैपेसिटर लगा हुआ है बड़ा वाला। ये जो देख रहे हैं यहाँ ये कैपेसिटर है। तो इसमें तीन सौ तीस वोल्ट बनने के बाद देखिए ये जो ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। नेगेटिव सप्लाई जाके यहाँ पर ग्राउंड है, ये जो हॉट ग्राउंड बोलते हैं एसी टाइप साइड में है। इसको देखिए यह ट्रांसफार्मर का एक कॉइल में रेडी है नेगेटिव। और ये जो पॉजिटिव है, जो देख रहे हैं दूसरा जो कॉइल है, इसमें यहाँ पर इस पॉइंट में रेडी है तीन सौ तीस वोल्ट। उसके बाद अगर ये ट्रांसफार्मर कैसे चालू होगा, इसको चालू करने के लिए फाइव एन सिक्सटी को स्विचिंग करना होगा। ये जो स्विचिंग कैसे होगा, तो देखिए इसको स्विचिंग करने के लिए एक डाइवर आईसी लगा हुआ है। तो इसको ड्राइवर आईसी चलाने के लिए इसको क्या चाहिए, सप्लाई चाहिए। तो इसको सप्लाई कहाँ से मिलेगा? तो देखिए एक नंबर में जीएनडी है, दो नंबर में फीडबैक है, तीन नंबर में आरआई है और चार नंबर में आईएस है, पाँच नंबर में वीडीडी, इसे सप्लाई है यहीं पर, और छः नंबर में आउट होके इसको जो मॉसफेट है इसको ड्राइव करता है। तो देखिए ये जो वीडीडी सप्लाई आ रहा है, देखिए यहाँ से, तो इसको पहले इसको सप्लाई मिलेगा कहाँ से, ये जो देख रहे हैं ये तीन सौ तीस वोल्ट है इसका जो ग्राउंड है उसमें एक नंबर में, और इसको सप्लाई पिन है वीडीडी। तो वीडीडी में इसको आपको सप्लाई कहाँ से मिलेगा, तो इसमें देखिए ये जो तीन सौ तीस वोल्ट का है, यहाँ से देखिए दो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसमें आपको देख रहे हैं, और आप लोग सर्किट में देख रहे हैं यहाँ पर दो रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ये जो देख रहे हैं यहाँ पर, और ये दो रेजिस्टेंस है, ये दो रेजिस्टेंस 510 के का है, ये 330 वोल्ट में यहाँ के जाकर इसको सप्लाई देता है। ये स्टार्टिंग सप्लाई है, इसको ये जो सर्किट है इसको ऑन करने के लिए जब ऑन हो जाता है तब ये मॉसफेट काम करने लगते हैं, और काम करने के साथ साथ ये जो ट्रांसफार्मर है इसमें सप्लाई आउट होता है। तो सप्लाई आउट होता है जो देखिए यहाँ पर ये जो है ये प्लस सप्लाई है, और यहाँ से होके ये जो देख ड्रेन है इसको सोर्स है, सोर्स है जो यहाँ पर ब्रिज डायोड है, इसका नेगेटिव से point four seven one watt का रेजिस्टेंस है, यहाँ नेगेटिव रेडी है, और इसमें जो गेट है यहाँ पर जब सप्लाई मिलता है, मिलने के साथ साथ इसमें ट्रिगरिंग आउट करते हैं, और ट्रिगर ऐसा on up on up on up on up ऐसा आउट करने के बाद ही ये ड्रेन से आके इस ट्रांसफार्मर में यहाँ घुसता है, और यहाँ से सब जो प्लस सप्लाई रेडी है और यहाँ से माइनस सप्लाई यहाँ होके आ जाता है, तब इसमें सप्लाई निकलना शुरू कर देता है। और सप्लाई निकलने के साथ साथ ये तो देख रहे हैं यहाँ पर जो जीएनडी लिखा है, ये ग्राउंड का है, ये जो दूसरा कॉइल है इसमें सप्लाई बनने शुरू होता है। तो ये जो ये स्टार्टिंग सप्लाई यहाँ पर आता है वीडीडी, इसको ऑन करने के बाद आप लोग देख रहे हैं ये जो कॉइल है इसमें फोर आर सेवन और एक डायोड लगा रहता है, इसमें सप्लाई आने शुरू कर देता है। आने के बाद ये जो देख रहे हैं ten M F D fifty volt का ये जो कैपेसिटर है, इसमें ये फिल्टर होने के बाद यहाँ सप्लाई घुसता है। उसके बाद ये जब ये मॉसफेट फाइव एन सिक्सटी है ये चालू हो जाता है तो इसमें पावर निकलने शुरू हो जाता है। तो देखिए इसको सप्लाई ऐसा बना हुआ है, एक नंबर ग्राउंड है और दो नंबर में ये जो फीडबैक है, ये जो फीडबैक का मतलब है जो यहाँ पर कितना सप्लाई बन रहा है, ये जो आउटपुट में अगर बारह वोल्ट बन रहा है न तेरह वोल्ट न पंद्रह वोल्ट कितना बन रहा है तो उसको इसको पहचानना है, इसको आईसी को देना है। अगर इसमें बारह वोल्ट चाहिए और ज़्यादा बन रहा है तो इसमें फीडबैक सप्लाई में होके यहाँ फीडबैक में ये आईसी को, ड्राइवर आईसी को मिलेगा सिग्नल, जो ये सप्लाई ज़्यादा है या कम है। तो फिर यहाँ से आके इसको कंट्रोल करता है। तभी इसमें फिर से यहाँ ये जो गेट है इसमें ऐसा ही ट्रिगर करते हैं, ऑन अप ऑन अप करके इसका स्पीड ज़्यादा कम करते हैं, तब यहाँ सप्लाई कंट्रोल होता है। तो देखिए ये जो इस ट्रांसफार्मर है, ये ट्रांसफार्मर में आप लोग देख रहे हैं ये जो एक कॉयल है यार, ये जो कॉयल है दो कॉयल और आउटपुट में एक कॉयल है। तो इस कॉयल के साथ ये कॉयल का कोई कनेक्शन नहीं है, तो इसका जो कोर है कोर से ही सप्लाई इस साइड में चला जाता है। तो इसको देख रहे हैं जो जो बीच में एक लाइन किया है मैं, इस लाइन का मतलब है ये जो एसी सप्लाई है इस साइड में, वो सप्लाई अगर किसी में आप लोग टच कीजिएगा तो मदर मोड में अगर ये सप्लाई चला जाएगा तो करंट लगने का चांस रहता है, वो करंट भी लगता है। तो इसीलिए इसको ऐसा अलग करके इस ट्रांसफार्मर में यहाँ पर निकलता है। और ये जो ऑप्टो देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो देख रहे हैं एक दो तीन चार पॉइंट है, ये जो है इसका ब्रिज डायोड का जो ग्राउंड है, हॉट ग्राउंड है, यहाँ से दिया हुआ है तीन नंबर में, और चार नंबर में फीडबैक सिग्नल यहाँ पर मिलता है। जब भी यहाँ पर जब सप्लाई निकलेगा इसको यहाँ से कंट्रोल किया हुआ है। देखिए ये, ये जो पॉइंट है ये टी एल चार सौ इकतीस आई सी है और ये ऑप्टो कपलर है। तो इसमें ये जो ग्राउंड में लगा हुआ है एक पॉइंट ये इस यहाँ पर लगा हुआ है, ये थ्री के थ्री के में ग्राउंड से यहाँ आ रहा है और प्लस से ट्वेल्व के से यहाँ आ रहा है। ये आउटपुट सप्लाई को एडजस्ट करता है यहाँ पर। अगर आप लोग यहाँ मैनुअली प्रीसेट रख के आप लोग ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो इसमें ऐसा सर्किट बनाया हुआ है जो इसमें ट्वेल्व वोल्ट ही निकलेगा। इस इसे कैलकुलेट किया हुआ है थ्री के और ट्वेल्व के यहाँ देने पर ही ये ट्वेल्व वोल्ट निकलता है। तो इसमें देखिए फोटो डायोड डिटेक्टिव ट्रांजिस्टर है, ये एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड है, ये एलईडी है, इसमें लाइट निकलता है। तो इस इसको क्यों यूज किया हुआ है इससे लिए तो आप लोग देख रहे हैं जो ये जो सेक्शन है हाई वोल्ट का सेक्शन है, ये सेक्शन लो का है, ये बारह वोल्ट का है। इससे जो मदर मोड में जाके वो एलईडी में यूज होता है। और यहाँ पर हाई वोल्ट है, अगर इसमें कुछ पुर्जा दे के इधर ऊपर कंट्रोल किया जाएगा तो उसमें शॉर्ट होने का चांस रहता है। तो इसमें देखिए कैसे इस काम करता है। ये जो लाइट एमिटिंग डायोड एलईडी है, इसमें ऑप्टो का अंदर बना हुआ है ऐसा, तो इसमें लाइट इसमें देने के साथ साथ ये ट्रांजिस्टर है ये काम करने लगते हैं। तो इसमें फीडबैक में कंट्रोल आईसी में कंट्रोल होता है और कंट्रोल होने के बाद इसका गेट में इसको ट्रिगरिंग सप्लाई कंट्रोल होता है। इसी से कंट्रोल होने के बाद ये ट्रांसफार्मर में आउट में आउटपुट में 12 वोल्ट निकलता है। तो देखिए इसमें यहाँ से ये ऑप्टो का एलईडी है, इसमें सिर्फ लाइट जैसा टच दे के दूसरा उधर साइड में इसमें सिग्नल देता है और सिग्नल देने के बाद ही जैसा ये अगर ज़्यादा जलेगी तो इसमें दूसरा ऐसा एक सिग्नल आएगा और कम जलने से भी दूसरा सिग्नल आएगा, तभी इसको ज़्यादा कम करता है बारह वोल्ट को। तो देख रहे हैं आप लोग इसका ये जो आउटपुट इनपुट में कोई संपर्क नहीं है, ये अलग सा किया हुआ है, मतलब इसमें कोई करंट जाने का कोई चांस नहीं है। तो आप लोग देख लिए हैं इसका ऑप्टो का मतलब क्या है। ये ऑप्टो है, ये लाइट का इसका मीनिंग है लाइट ऑप्टो और कपलर है, ये दोनों को बोलते हैं कपल कपलर। तो आप लोग देख लिए हैं इसमें ऑप्टो में कैसे इसको फीडबैक देता है। फीडबैक देने के बाद यहाँ पर सप्लाई ट्वेल्व वोल्ट फिक्स निकलता है। तो आप लोग देख लिए। इसके बाद आप लोग देखिए अगर ये फीडबैक सप्लाई यहाँ पर नहीं मिलने से क्या होगा। अगर देखिए आप लोग इस ऑप्टो को ओपन कर दीजिएगा तो अब अगर आपको लोड नहीं रहेगा तो इसमें जो बारह वोल्ट है उसमें सप्लाई बढ़ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। मतलब इसमें फीडबैक नहीं मिल रहा है, इसको कंट्रोल नहीं हो रहा है। सप्लाई कितना आ रहा है, बारह वोल्ट आ रहा है, पंद्रह आ रहा है, बीस वोल्ट आ रहा है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए ऑप्टो है, इसको ओपन करने से इसमें सप्लाई ज़्यादा हो जाएगा। और अगर उसी टाइम अगर मदरबोर्ड में कनेक्शन रहेगा तो क्या होगा, उसको एक बार सप्लाई ज़्यादा हो जाएगा तो ड्रॉप हो जाएगा, होने के बाद फिर से लो हो जाता है, फिर ज़्यादा हो जाएगा ड्रॉप होगा, होने के बाद फिर से लो हो जाता है। तो ऐसा होने से क्या होता है, तो इसका सप्लाई में कंट्रोल नहीं होता है, मतलब बारह वोल्ट से ज़्यादा निकलेगा और ब्लिंकिंग ऐसा होगा। अगर इसमें एक बल्ब दे के चेक कीजिएगा तो देखिएगा ऐसा ब्लिंकिंग होने शुरू करता है। और इसको जो वीडीडी सप्लाई है इसको नहीं मिलने से क्या होगा, देखिए ये फाइव पाँच सौ दस के का दो रेजिस्टेंस सीरीज में लगा हुआ है, तीन सौ तीन वोल्ट से इसको जो सप्लाई जा रहा है। अगर ये सप्लाई पहले नहीं मिलेगा तो आपको क्या होगा, ये ड्राइवर आईसी फंक्शन नहीं करेगा। तो फंक्शन अगर नहीं होगा तो इसमें फंक्शन नहीं होगा, इसमें फंक्शन नहीं होगा तो इसमें सप्लाई कुछ नहीं निकलेगा। तो इसको स्टार्टिंग करने के लिए मॉसफेट को ये पहले ये जो दो रेजिस्टेंस है, ये जो इसका जो सप्लाई पहले निकल रहा है, ये सप्लाई से इसको सप्लाई देना है। जब सप्लाई ऑन हो जाता है तो तब से इसको ये जो ग्राउंड है और इसमें जो एक रेजिस्टेंस है, एक डायोड से यहाँ होके सप्लाई बनने शुरू होता है।
फिर भी इस माने फिक्स सप्लाई आता है तो अभी इसको ड्राइव होता है, ये ड्राइव करता है और ड्राइव करने के बाद ही इस मॉसफेट को चलाया जाता है। तो देखिएगा आप लोग, ये जो किसी इसमें जो अगर ओपन होगा तो आपको ये ऑन नहीं होगा, तो आपको fault ढूँढने में आसान होगा। ये जो सप्लाई आपको पहले चेक करना है इसी पॉइंट में, इसमें ये होने के बाद ये फीडबैक, ये जो सप्लाई है ये बनने के बाद इसमें अठारह, पंद्रह से अठारह वोल्ट मिलता है। तो अगर इसमें कुछ सप्लाई नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पर चेक करना है। और उसके बाद अगर सप्लाई में सही नहीं हुई तो ये सप्लाई में मान लीजिए इसको डायोड को निकाल दिए, तो निकालने के बाद इसमें सप्लाई वो फिक्स नहीं आएगा, स्टेबल, स्टेबल सप्लाई नहीं मिलने से इसको ब्लिंकिंग होना शुरू कर देता है। इसमें क्या है, 510 के का रेजिस्टेंस दो लगा हुआ है सीरीज में, इस 330 वोल्ट में आके यहाँ पर ये चार्ज होता है। चार्ज होने का जब चार्ज हो जाता है तब इसमें सप्लाई देना शुरू कर देता है, इसको ट्रिगरिंग शुरू कर देता है। फिर से जब ट्रिगरिंग शुरू होता है इस पर सप्लाई घट जाता है, फिर से जब चार्ज होता है फिर ट्रिगरिंग शुरू करता है। तो इसमें क्या होता है, इसको जो इसका ट्रिगरिंग ज़्यादा कम होगा तब इसमें ब्लिंकिंग होना शुरू करता है। लाइट इसमें सप्लाई अगर बल्ब दे के चेक कीजिएगा तो इसमें लाइटिंग में ब्लिंकिंग होना होगा। तो आप लोग देख लिए हैं, यहाँ पर अगर कोई पार्ट्स निकल, निकाल दीजिएगा तो लाइटिंग में ऐसा ब्लिंकिंग होना शुरू होगा, मतलब सप्लाई फिक्स नहीं रहेगा, बारह दस आठ सात ऐसा घटा बढ़ा होने जाएगा। देखिए दोस्तों, ये पावर सप्लाई में लाइन दे के दिखा देता हूँ। ये जो लोड दिया हूँ बल्ब देख रहे हैं जल रहा है यार, कितना सप्लाई निकल रहा है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए देख रहे हैं मीटर में 12.51 वोल्ट दिखा रहा है, इसमें पावर सही है। और उसके बाद में इसमें लोड हटा के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसमें ये लोड हटा के इसमें सप्लाई दिया हूँ, कितना निकल रहा है देखिए 12.48 सप्लाई दे रहा है। तो और उसके बाद मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ एक एक पार्ट्स खोल के क्या fault हो रहा है। देखिए देखिए दोस्तों, मैं ये ऑप्टो को ओपन कर दिया हूँ, देख रहे हैं। इसको ओपन करने के बाद मैं इसमें लाइन दे के देखता हूँ क्या fault हो रहा है। देखिए दोस्तों, मैं ये जो ऑप्टो को ओपन कर दिया हूँ और इसमें सप्लाई दे के देखता हूँ, मीटर में देखिए कितना सप्लाई निकल रहा है।
देखिए इलेवन ट्वेल्व नाइनटीन ट्वेंटी ऐसा हो रहा है, ज़्यादा कम हो रहा है। फिर भी इसको सप्लाई बढ़ गया है तो इसको जो आउटपुट में जो कैपेसिटर लगा हुआ है सिक्सटीन वोल्ट का लगा हुआ है, इसीलिए वो ज़्यादा टाइम रखने से बास्ट हो सकता है। तो इसीलिए मैं इसको निकाल दिया हूँ, इसको सप्लाई ज़्यादा हो गया है। फिर मैं इसमें बल्ब दो को सीरीज़ कर लिया हूँ और देखता हूँ इसमें कैसा हो रहा है। देखिए दोस्तों, दो बल्ब को सीरीज़ करने के बाद में ही ऑप्टो निकालने के बाद में ही दिखा रहा हूँ इसमें सप्लाई कैसा हो रहा है। देखिए ब्लिंकिंग हो रहा है, ये ज़्यादा हो जाता है, फिर से उसको फीडबैक नहीं मिलता है तो घट जाता है, ऐसा हो रहा है। ऑप्टो निकलने के बाद आप लोग देख रहे हैं कैसा हो रहा है, फिर आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो देख रहे हैं इसको इसको जो डायोड ये कोयल से डायोड से होके सप्लाई बनता है, स्टेबल सप्लाई बनता है। ये डायोड है, इसको मैं निकाल दिया हूँ यहाँ से और कैसा हो रहा है, इसको आउटपुट में स्टेबल नहीं है, इसीलिए ब्लिंक हो रहा है। तो देख रहे हैं इसको जो 330 वोल्ट से जो सप्लाई मिल रहा है, दो पाँच सौ दस के रेजिस्टेंस सीरीज में लगा हुआ है, उसी से जो सप्लाई मिल रहा है उसमें ये जो कैपेसिटर लगा हुआ है, ये कैपेसिटर में चार्ज हो रहा है, फिर से डाउन हो रहा है, चार्ज हो रहा है, फिर से डाउन हो रहा है, फिर से इसको एक कोयल से सप्लाई नहीं मिल रहा है, इसीलिए ब्लिंक हो रहा है। ये डायोड निकलने के बाद और ये जो ऑप्टो है उसको मैं फिर से वहाँ लगा दिया हूँ। तो देख रहे हैं ऐसा कैसा हो रहा है, आप लोग को पता चल जाता है जो कौन सा पार्ट्स निकलने से, ख़राब होने से कहाँ का fault होगा। तो मैं इसको मैं डायोड को लगा दे के आप लोग को दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर जो डायोड को निकाला था इसको लगा दिया हूँ और मेरा सप्लाई स्टेबल हो चुका है। देख रहे हैं 12.52 सप्लाई दिखा रहा है। तो आप लोग को पता चल गया है कहाँ पर कौन सा पार्ट्स निकलने से कौन सा fault होगा। तो चलिए दोस्तों, मेरा वो जो चैनल है DK ELECTRONICS, अगर आप लोग को पसंद हुआ होगा तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरा बेल आइकन को दबाइए। Thank you दोस्तों।